आपको ओरियो विसकिट से केक बनाना सिखाऊंगी यह हमें चहिए ओरियो विसकिट अब अपने हिसाब से कमने जाला कर सकते हैं यह आदी चुट्की से भी कम हैं यह वेकिंग सोडा है यह एक चमज वेकिंग पॉडर है और हमारा पिस्योवी चीनी है अब अपने स्वाद के साथ से करने जादा कर सकते हैं, अब हम इसे खोल के फिस लेते हैं यार देख सकते हैं मैंने सारे बिस्किट खोल लिये हैं अब omicam, तोड़ेकर दालके बारीज प्पाइन पेस्ट बढालें यार देख सकते हैं मैंने से मिकसी में डालके प्रवारीज पीस्ट लिया है अब इसके इंदर फार आप अब इसके अदर भड़ा जाएं दूद्र और यह चीनी एट कर देंगे आप अपने इजाब से कमी ज्यादा चीनी कर सकते तो आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल इसे पीस लिए अग्दम स्क्रीम कर रहा हो गया है अब इसे हम बॉल में प्लक लेंगे करेंगे मिक्स तो आप देख सकते हैं यह हमारा रटन ब्रकुल रड़ी है हमें इसी परिएक थिकनेस चाहिए थोड़ी दिरम छोड़ देंगे रटन ब्रकुलने के लिए अब में डालेंगे यह हमारा बेकी पॉर्डर है रेकिंग पॉर्डर इसे ताल के दिल्क देख सब्सक्राइए अच्छे ना इसे तो और था थोड़ा दूर ताल देख सिवाधा है एकान. हाँ देद देश्या के विल्षे माइक है, यह दिए हमारा चोकलेट केक है, अची तरीचे से पेट लिए है, सकते होगे, अची तरीचे से. अगर बटन को ियार बनाते हैं आपटे है केक के लिए मैंने बच्टन लिया है इसमें ने पेल लगा लिया है मैं घुन है केल Fleisch करेंगे किह मैं नेे हुआ कोट कर लेंगे और केक कर सुब कर अच्छी तरीके से लगाएं, अब ये देख सकते हैं, मैने इसको पर मैदा लगा लिया है, इस परीके से आप भी लगा लें, को केक बिलकुल भी नहीं चिक्केगा और बहुत ही असाई तरीके से निकल जाएगा, जब इस पर हम डालते हैं, अपना पेटन डाल देते हैं, अब देख सकते हमारा पैटन रेडी है, अब हम इसको दो तर बाट टैप कर लेंगे, जो इसके अंदर जो भी लंग्स और एरर हो गया था, वो सब निकल गाएगा, और इसको मैं दूख से डालोंगे, ये चोकलेट, टेकुलेशन के लिए, अब देख सकते हैं, इस तरीके से डालें, अब इसे डाल देते हैं, पक मेटी लिए, ये देखिया, ये आप देख सकते हैं, मैंने इसे पांचना पहले चड़ा दिया, ये अथी तरीके से गरम हो चुका है, अब इसके नीचे में डाल दूँगी तबा, और इसे डाल नो फ्लेम पे और इसे हम इसके अंदा डाल देंगे ताब धानी से डालें इसके इसके अंदा डाल के आप इसे 40-5 मिनट तक कुख होना देऊ लो फ्लेम पे और इसे हम कवर कर देंगे अच्छी तरीके से इसे कवर कर देंगे और यह जो हमारा छेद है इसे हम टुश्य पेपर या कोई कावस डाल के इसे कवर कर देंगे अब आप अपसके पर आठा भी डाल सकते हैं अच्छी क कारोडी डाल के जोला कि उसे मेल्ट कर लें Germ डबल बोईल, चॉकलेट मेल्ट कर लेंगे यह हमारा डबल बोईल होगशा हए और यह यह दे कि डियर मिल्क चॉकलेट गुषी हमारे निडाल देगे आदे अधिक नडाल देगे वह मैल्ट दे है यह आप देख सकते हम इसे तोर्थे इससे निडाल देगे कि यह लगभग हमारा 50 मिनट हो चुका अब हम इसे खोल के देख लेते हैं नाइफ की सहायता से चेक कर लेंगे हमारा चाकु क्लीन है बिलकुल तो यह हमारा हो चुका है अब हम इसे थंडा होनी देंगे पंच मिनट उसके बाद से प्लेट में निकाल लेंगे तो आप यह देख सकते है हमारा केक 5 मिनट ही चुका है अब हम इसे प्लेगे इस तरह से डाल देंगे और यह तक कर लेंगे प 17ाश नहीं से निकल चुका है तो आप यह देख सकते हैं कितनी जाली-दार हमारा केक बना है और यह बिलकुल fix nesse रिख पंग छीailed इस तरह चाप चाहा हम आप नमें की एफोरेइख लगा ह benefiting फिर बारी यह हमारा चॉक्लिप की है तो इस तरह से सारा केक डाल। तो आप देख सकते हैं हमारा केक बिल्कुल रेडी है मैंने बिल्कुल सिंपल बनाया इस पर थोड़ा सा बने चॉकलेट क्रुश करके डाल दिया है और ये बिल्कुल सॉफ्ट बने हैं मैं आपको दिखा दूगी कितने सॉफ्ट बने हैं काटके कि चलिया उको आपको कितने सॉफ्ट बने हैं ये लिगे कितने आसानी से ये कट गया है मारा केक कितना सौफ्ट बनाए है आप देख शकते हैं कितनी जालीदार बनी है BuyOS बिलकुल सौफ्ट हेक दब सौफ्ट है Яप देख सकते हैं रिखाती हूं कि किते में सौफ्ट बनी आप इस तरते के से बनाएं कि ऐसे दूख शिलाएं, ने बहुत ही मज़िदार बहुत ही अच्छा लगते हैं तो यह आप देख सकते हैं कि हमारा केक कितना सौफ्ट बना है मैं आपको यह कट-कड़े कर लिखा दीथी, यह दिखें कि अरद बेले खेंवे और लाइक करे, कमेंट करे, सब्सक्राइब करे